हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम कक्षा दस गणित है, एनसीईआरटी बुक है, अध्याय पाँच है समांतर श्रेणी, जिसमें प्रश्नावली 5.3 का क्वेश्चन नंबर हम तीन इस वीडियो में देखेंगे। तीन पूरा इस वीडियो में मिलेगा जिसमें कई प्रश्न हैं। तो आइए चलते हैं हम प्रश्नों की ओर। पहला हमें मिलता है तीन का पहला कि एक एपी में ए बराबर डी बराबर ए एन बराबर, तो एन और एस एन ज्ञात कीजिए। तो हम आएंगे हल, हल में हमें क्या मिलेगा, ए का मान पाँच मिल गया, डी का मान हमें तीन मिला, ए एन या जिसको हम टी एन कहते हैं ये पचास मिला, और एक एस एन हमें निकालना है और दूसरा नंबर हमें एन बराबर क्वेश्चन मार्क यही दोनों मान ज्ञात करने हैं। तो आ जाएंगे, तो पहले अगर हम निकालते हैं यानी एस एन का मान, तो हमारा एन चाहिए और एन ज्ञात नहीं है, इसके लिए हम टी एन लगाएंगे, A plus N minus one into D होगा। टी एन माने एनवा पद और इसका मान दिया है पचास, तो यहाँ हम पचास लिखेंगे। ए का मान पाँच हो गया और आगे आ जाएंगे तो प्लस एन माइनस वन और डी का मान हमें तीन मिल गया है। पाँच ले आके घटा देंगे तो पैंतालीस बचेगा और ये बचेगा तीन एन माइनस वन, तीन का भाग दे देंगे तो पैंतालीस बटे तीन बराबर बचेगा एन माइनस वन, पंद्रह तिया पैंतालीस एन माइनस वन हो गया। अगर एन बराबर निकालेंगे तो एक ले आके जोड़ देंगे तो पंद्रह एक सोलह, तो एक मान हमें मिल जाएगा एन का, और एन का मान कितना मिल गया हमें सोलह मिला। अब आगे आ जाएंगे एस एन, तो एस एन के दो सूत्र हैं, एस एन बराबर N by two, two A plus N minus one into D, एक तो ये है, दूसरा है एन बाई टू और ए प्लस एल, एल माने अंतिम पद। तो यहाँ में एन का मान मिल चुका है सोलह, तो सोलह बटे दो रखेंगे। प्रथम पद, प्रथम पद का मान पाँच है तो पाँच रख देंगे, और एल माने अंतिम पद, टी एन को ही एल कहा जाता है और इसका मान पचास है तो यहाँ हम पचास लिख देंगे। दो से काटेंगे आठ आएगा तो बना आठ गुणे पचास में पाँच जोड़ देंगे पचपन आएगा, आठ पच्चीस चालीस, आठ पच्चीस चालीस, चार चौवालीस, ये हमारा एस एन हो जाएगा और ये हमारा दूसरा आंसर बन जाएगा। आगे ले लेते हैं अब हम प्रश्न संख्या तीन का नंबर दो। तो आइए देखते हैं तीन का दो दिया है ए बराबर और ए एन माने ए तेरहवां पद का मान दिया है, डी और एस तेरह का मान ज्ञात कर रहा है, पूछ रहा है आपसे। तो हम आएंगे हल, हल में हमें क्या मिलेगा, ए बराबर सात और ए तेरह का मतलब तेरहवां पद पैंतीस है, इसका मतलब एन बराबर तेरह दे दिया है।
अब हमसे पूछा जा रहा है एक डी का मान और यस तेरह का मान पूछ रहा है। तो पहला हम निकालेंगे, सूत्र लगाएंगे टी एन बराबर A plus N minus one into D. तो टी एन एन माने तेरहवां पद, तेरह बराबर यहाँ आ जाएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, यानी ए तेरह का मान पैंतीस है, रख देंगे, ए का मान सात सात हो गया, एन का मान तेरह माइनस एक इंटू डी हो गया, और ए तेरह का मान यहाँ दिया हुआ है पैंतीस, पैंतीस हो जाएगा, सात ले आके घटा देंगे तो तेरह में से घटाएंगे तो बारह डी बनेगा। अब यहाँ बच गया पंद्रह में से सात घटाएंगे आठ यानी अट्ठाईस हो गया, ये बारह डी बराबर बना। डी बराबर निकालेंगे तो अट्ठाईस बटे बारह होगा, चार सते अट्ठाईस, चार तीन बारह, तो हमें डी का मान मिल गया। और डी का मान कितना मिला हमें सात बटे तीन, एक आंसर ये बन जाएगा। दूसरा हमें यस तेरह चाहिए तो यस तेरह बराबर तेरह बटे दो, दो ए प्लस तेरह माइनस एक इंटू डी मिला, तो यहाँ बना तेरह बटे दो, दो गुणे ए, और ए का मान हम पाए हैं सात, तो यहाँ सात लिख देंगे, तेरह में से एक घटाएंगे बारह हो जाएगा, और डी का मान हमने निकाल लिया है सात बटे तीन, यहाँ सात बटे तीन वही मान रख देंगे। तीन से काटेंगे तीन चौक बारह होगा, सात दूनी चौदह हो गया, तेरह बटे दो मिला, अंदर चौदह मिला और सात चौक अट्ठाईस मिल गया। यहाँ मिला तेरह बटे दो, आठ चार बारह की दो हासिल एक, दो एक तीन एक चार हो गया, और दो से काट देंगे तो इक्कीस आ जाएगा, इक्कीस का गुणा यानी तेरह एक का तेरह तीन हासिल एक, तेरह दूना छब्बीस एक सत्ताईस, तो यस तेरह का मान दो सौ तिहत्तर, ये हमारा दूसरा आंसर बन जाएगा यस तेरह, और इसका मान मिल जाएगा दो सौ तिहत्तर। आगे आ जाते हैं नंबर थ्री, तो क्वेश्चन नंबर तीन का तीसरा, तो इसमें क्या दिया है, सॉरी, तो यहाँ हम आ जाएंगे तीसरा नंबर में ए बारह यानी एस एन वाले सूत्र से आएंगे तो टी एन यानी टी बारह, इसी को ए बारह दिया है और इसका मान है सैंतीस, डी का मान दे दिया है तीन, ए और एस बारह का मान आपसे पूछ रहा है। तो आइए चलते हैं। तो पहले हम लगाएंगे टी बारह बराबर ए प्लस बारह minus one into D, A बारह का मान सैंतीस बराबर ए, ए का मान हमें नहीं मालूम है तो इसलिए इसे छोड़ देंगे और बारह में से एक घटा देंगे तो ग्यारह आएगा और डी का मान यहाँ हमें मालूम है तीन, तो तीन रख देंगे। तो ये बना ए प्लस ग्यारह तीन तैंतीस हो गया, ये था सैंतीस, तैंतीस ला के घटा देंगे तो सैंतीस माइनस तैंतीस ये बन जाएगा चार, तो ए बराबर चार हमारा एक आंसर ये बन जाएगा।
दूसरा एक और पूछा है हमारा यस बारह, तो यस बारह बराबर होगा बारह बटे दो, दो ए प्लस बारह माइनस वन इंटू डी। तो दो का भाग बारह में दे दिए, छः आ गया, दो गुणे ए, ए का मान हमने निकाला है चार है, प्लस बारह में से एक घटाएंगे तो ग्यारह आएगा इंटू डी, और डी का मान हमें तीन मिला है तो हम तीन रख देंगे। तो यहाँ बन जाएगा छः और ब्रैकेट में मिल जाएगा हमें चार दूनी आठ और ग्यारह तिया तैंतीस हो गया, तो छः गुणे आठ तीन ग्यारह एक चार इकतालीस हो गया, छः एक का छः, छः चौक चौबीस, तो हमारा आंसर बन जाएगा दो सौ छियालीस और ए बराबर चार और यस बारह बराबर मिल गया दो सौ छियालीस। आगे आते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं इसी का नंबर चार। तो आइए हम चार को देखते हैं। तो चार में क्या दिया है, ए थ्री माने तीसरे पद का मान दे दिया है। तो ए थ्री का मतलब तीसरा पद यानी ए थ्री, आइए वाइट ले लेते हैं। तो यहाँ बन गया ए थ्री पंद्रह दे दिया है यानी एन बराबर तीन है और यस टेन बराबर एक सौ पच्चीस है और हमसे पूछ रहा है एक डी का मान और दूसरा ए टेन का मान पूछ रहा है। तो आइए इसमें डी और ए टेन दोनों निकालते हैं। तो ये हमारा ए थ्री दिया हुआ है, इसका मतलब है कि टी एन बराबर सूत्र होता है A plus N minus one into D. तो यहाँ बन जाएगा, इसी को हम ए एन लिखते हैं। तो अगर हम ए थ्री लिखते हैं तो इसका मतलब ए रहेगा एन का मान तीन माइनस एक और तीन में से एक घटाएंगे तो दो डी बच जाएगा और ए थ्री का मान पंद्रह दे दिया है। समीकरण नंबर एक बना के इसको यहीं हम छोड़ देंगे। अगला अब हमसे पूछ रहा है या तो ए का मान या तो डी का मान यहाँ से हम निकाल सकते थे। तो यानी हमसे पूछा ए टेन, तो ए टेन बराबर होगा A plus ten minus one into D, तो बन गया ए प्लस नाइन डी, यानी एक मान यहाँ से पूछ रहा है और उससे पहले हम यहाँ आ जाएंगे, एक और ले लेंगे, यानी हमें मिल जाएगा यस टेन बराबर होगा टेन बाई टू और अगला आ जाएंगे तो दो A plus ten minus one into D हो जाएगा, यानी बन गया दो से भाग दे देंगे पाँच हो गया और यस टेन का मान एक सौ पच्चीस है तो एक सौ पच्चीस लिख देंगे और यहाँ मिल गया दो ए प्लस दस में से घटाएंगे तो नौ डी आ जाएगा, पाँच का भाग होगा पाँच दूनी दस, पाँच पच्चे पच्चीस, यानी मिला दो ए प्लस नौ डी बराबर हमें पच्चीस मिला। इसको हम समीकरण नंबर दो बना लेते हैं और इसको हम तीन बनाएंगे।
समीकरण एक और तीन को हल करेंगे। तो इसमें अगर हम दो का गुणा करते हैं तो दो ए बन जाएगा और दो दूनी चार डी बनेगा और दो का गुणा करेंगे तो पंद्रह दूना तीस हो जाएगा। ये हमारा था समीकरण नंबर एक, दो का गुणा किया गया। घटाएंगे तो ये चिन्ह बदल देंगे, ये कैंसिल होगा। नौ में से चार घटेगा तो पाँच डी आएगा और तीस में से पच्चीस घटेगा तो माइनस पाँच आ जाएगा। तो डी बराबर निकालेंगे तो पाँच से भाग दे देंगे तो माइनस एक आ जाएगा, यानी हमें डी का मान माइनस एक मिल गया। अब हम समीकरण एक से आएंगे, इसके आगे ले लेंगे समीकरण एक से। तो समीकरण एक से क्या मिला, पंद्रह बराबर ए प्लस दो गुणे डी, डी का मान हमने माइनस एक निकाला है, तो माइनस यानी ए मिला माइनस दो मिला, दो आके जुड़ जाएगा तो ये बनेगा पंद्रह प्लस दो बराबर सत्रह हो जाएगा। तो हमें क्या मिल गया, यानी डी का मान मिला माइनस एक, ए का मान मिला हमें सत्रह, और अगर हमें टेन माने, अब आएंगे समीकरण नंबर दो से, आगे लेंगे समीकरण दो से, तो हमें मिला ए टेन बराबर ए का मान, ए का मान मिला है सत्रह, यहाँ रखेंगे सत्रह, सॉरी यहाँ आ जाते हैं, तो यहाँ मिल जाएगा ए, ए का मान हमें सत्रह मिला तो सत्रह रखेंगे, प्लस नौ गुणे डी का मान माइनस एक है तो सत्रह माइनस नौ, नौ आठ सत्रह। तो हमें कौन कौन से मान मिले, एक मान मिल गया ए टेन जिसका मान हमने यहाँ पाया आठ मिला। दूसरा हमें डी का मान चाहिए था, डी का मान हमने यहाँ पाया माइनस एक मिला, और यही हमारे आंसर हो जाएंगे। तो आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला, क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव क्या दिया है, डी बराबर दिया है, एस नाइन दे दिया है, ए और ए नाइन ज्ञात करना है, तो ए और ए नाइन दोनों निकालना है। तो यहाँ आ जाएंगे डी बराबर पाँच, एस नाइन बराबर हो गया पचहत्तर, और हमें ए बराबर निकालना है और ए नाइन बराबर निकालना है, ये दो मान निकालने हैं। तो अगर हम एस एन का सूत्र लगाएंगे तो एक N by two, two A plus N minus one into D होता है। तो एस एन का मान हमें पचहत्तर दे दिया है तो यहाँ हम पचहत्तर लिख देंगे। अगला आ जाएंगे और नौ दे दिया है तो एन का मान नौ रखेंगे तो नौ बटे दो होगा, दो ए होगा और नौ माइनस एक होगा और डी का मान पाँच है तो पाँच रख देंगे। तो दो से हमने काट दिया तो कटेगा नहीं, यहाँ आ जाएंगे नौ बटे दो लिखेंगे, यहाँ मिलेगा दो ए प्लस एक घटा देंगे तो नौ में से आठ पच्चीस चालीस हो गया।
तो अगला काम है हमारा, दो कॉमन ले लेंगे तो नौ बटे दो ऊपर से दो निकाल लिए, बन गया ए प्लस दो का हमने भाग दे दिया तो ये बीस बना और ये था हमारा पचहत्तर, दो से दो कट गया, अब नौ का भाग हो जाएगा तो हमें मिलेगा क्या, ए प्लस बीस बना था, नौ बटे दो मिला था, नौ का भाग दे देंगे तो बन जाएगा ए प्लस बीस डी, सॉरी ए प्लस बीस, केवल ए प्लस बीस बचा, नौ का भाग हो गया तो पचहत्तर बटे नौ हो गया। तो तीन से काटेंगे, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह बटे नौ बन गया। ए बराबर निकालेंगे तो पच्चीस बटे नौ माइनस बीस, तो ये बना पच्चीस और तीन, सॉरी पच्चीस बटे तीन, क्योंकि हमने तीन से भाग दे दिया था तीन, तो यहाँ भी तीन बन जाएगा और ये बन जाएगा पच्चीस माइनस बीस तीन साठ बटे तीन, तो घटा दिए तो बचा पाँच और यहाँ पाँच में से दो तीन, पैंतीस बटे तीन माइनस के रूप में ये ए का मान मिल गया। और एक यही ए का मान हमसे पूछा गया था तो मिल गया माइनस पैंतीस बटे तीन हो गया। दूसरा ए नाइन निकालेंगे, यानी अब हम ए नाइन रखेंगे, तो ए नाइन बराबर होगा ए प्लस नौ माइनस एक इंटू डी हो जाएगा। तो ए का मान हमने निकाला है माइनस पैंतीस बटा तीन है, नौ में से एक घटा देंगे तो ये बनेगा आठ और डी, डी का मान हमें दिया गया है पाँच, तो यही पाँच हम रखेंगे। यहाँ हमने पाँच रख दिया तो ये बन गया माइनस पैंतीस बटा तीन मिला और आठ पचे चालीस हो गया। फिर तीन गुणा कर देंगे तो माइनस पैंतीस बटा तीन और प्लस चार तीन बारह एक सौ बीस हो जाएगा, पूरे एक बटे अब तीन बन जाएगा। अब इसमें से इसको घटाएंगे, दस में से पाँच पाँच आएगा, ग्यारह में से तीन आठ तीन ग्यारह बटे तीन, ये मान हमें मिल जाएगा ए नाइन का और ये हमारा दूसरा आंसर बन जाएगा। आइए आगे अब हम प्रश्न संख्या इसका अगला छः नंबर लेते हैं। तो छः, उसके बाद सात, फिर आठ, नौ, दस। तो आइए छः को पहले देखते हैं। तो यहाँ पर छः दिया गया है, ए बराबर डी बराबर एस एन बराबर एन और ए एन का मान पूछ रहा है। तो ए बराबर दो है, डी बराबर आठ है और एस एन बराबर नब्बे है। पूछा जा रहा है एक एन का मान और दूसरा ए एन का मान, ये दो मान पूछ रहा है। तो आइए चलते हैं।
तो पहले हम लगाते हैं टी एन बराबर A plus N minus one into D. तो टी एन हमें नहीं मालूम है चूँकि यही ए एन है, यही निकालना है। तो ये माने दो हो गया, एन माइनस वन हो गया, क्योंकि एन का मान भी हमें नहीं मालूम है और डी का मान मालूम है, डी का मान आठ है तो यहाँ हम आठ रख देंगे। अब ये बन गया हमारा दो प्लस आठ का गुणा करेंगे, आठ एन माइनस आठ होगा और आठ एन इसमें से ये घटेगा तो माइनस छः आएगा, ये ए एन बराबर समीकरण नंबर एक बना लेंगे। दूसरा समीकरण हम बनाएंगे, एस एन बराबर होता है सूत्र N by two, two A plus N minus one होगा इंटू डी होगा। तो यहाँ आ जाएंगे, हमें मिल जाएगा N by two, two A, A का मान दो है तो दो गुणे दो हो गया, प्लस यहाँ मिल गया ए प्लस अंतिम पद ए एन होता है, तो चलिए वही चलते हैं। तो एन माइनस वन हो गया इंटू डी, डी का मान हमें आठ मिला और इसका मान दे दिया है हमारा नब्बे, तो यहाँ हम नब्बे रख देंगे। दो का गुणा हो जाएगा तो एक सौ अस्सी बन जाएगा, बराबर एन बचेगा। और यहाँ आ जाएंगे दो दूनी चार हो गया, आठ का गुणा हो गया, आठ एन हो गया, माइनस आठ हो गया। तो यहाँ बचा हमें एन और क्या मिला, आठ एन मिला, इसमें से घट गया तो माइनस चार बच गया और ये बराबर हो गया एक सौ अस्सी का। चार कामन लेके भाग दे देंगे तो हमें मिल जाएगा आठ एन स्क्वायर हो गया और एन का गुणा किए तो माइनस चार एन बराबर था एक सौ अस्सी इधर आएगा तो माइनस एक सौ अस्सी बराबर जीरो बन गया, यानी सबको हम उधर लेके गए हैं। अब चार इसमें से कामन हो जाएगा तो चार दूनी और चार इक्का और चार से काटेंगे चार चौक सोलह, चार पचे बीस बराबर जीरो, चार का भाग खत्म हो गया। दो N square minus N minus पैंतालीस, सॉरी पैंतालीस मिला और ये बराबर जीरो हो गया। पैंतालीस दूना नब्बे और हमें एक लाना है तो दस नवाई नब्बे, दस में से नौ घटाएंगे तो एक आ जाएगा। तो दो एन स्क्वायर माइनस दस एन माइनस प्लस नौ एन, क्योंकि दस एन में से नौ एन घटेगा एक एन आएगा, माइनस पैंतालीस बराबर जीरो हो गया। जोड़ा बना के कामन लेंगे, दोनों में से दो एन कामन, तो यहाँ बचा एन माइनस दो बचे दस, दोनों में से नौ कामन तो एन माइनस नौ बचे पैंतालीस बराबर जीरो, एक में मिला एन माइनस पाँच और दूसरे मिल गया दो एन प्लस नौ बराबर जीरो। पहला जीरो करेंगे तो एन बराबर पाँच होगा, दूसरे से निकालेंगे तो एन बराबर माइनस नौ बटा दो होगा। चूँकि पदों की संख्या माइनस में और बटे में नहीं होती है इसलिए ये अमान्य हो जाएगा, तो हमारा एन बराबर पाँच मिल जाएगा।
अब इस एन के मान को समीकरण नंबर एक में रखेंगे तो ए का मान मिलेगा। एन का मान हमें पाँच मिल चुका है। अब समीकरण एक से आएंगे तो समीकरण एक से, तो समीकरण एक है ए एन बराबर आठ गुणे एन, और एन का मान हमने पाँच पाया है। यहाँ आएंगे तो आठ गुणे एन माइनस छः लिखेंगे, तो आठ पच्चीस चालीस माइनस छः, तो ये बन जाएगा चौंतीस। ये हमारा आंसर दूसरा बन जाएगा ए एन। तो हमें क्या मान मिल गए, दो मान मिले। एक मान मिला हमारा ए एन जिसका मान हमने यहाँ पाया चौंतीस, दूसरा हमने पाया यानी एन बराबर पाँच, एन बराबर पाँच, और यही हमारा आंसर बन गया। तो इसके बाद हम आगे प्रश्न संख्या इसी का छः लेते हैं। तो छः में दिया है ए बराबर ए एन बराबर एस एन बराबर एन और डी का मान इसी तरह से ज्ञात करना है। आगे के प्रश्नों को इसी तरह से आप लगाएंगे और फिर देखेंगे कौन सा नहीं आ रहा है। तो थैंक्स फॉर वाचिंग। इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।